नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel में एक और नई वीडियो के साथ। अगर आप लोग नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आज हम लोग एक और हॉस्पिटल के बारे में बात करेंगे, टाटा मेमोरियल सेंटर। ये कि ये हॉस्पिटल मुंबई में है और ये कैंसर के लिए फेमस हॉस्पिटल है। ये एक्चुअली ये कैंसर के लिए ही ये हॉस्पिटल है, टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल। ये टाटा ग्रुप का ही है। और यहाँ पे टेंट, यहाँ यहाँ पे जो है कैंसर से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है, जो कैंसर का ट्रीटमेंट होता है यहाँ पे। हम लोग इस वीडियो में देखेंगे अपॉइंटमेंट किस तरह से लेंगे और क्या-क्या चार्जेज हैं यहाँ पे, किस कितना खर्चा होगा और बहुत सारे कितने टाइप के जो कैंसर है, अलग-अलग कैंसर होते हैं, उनका क्या कॉस्ट है, ये सब हम लोग आज डिटेल से देखेंगे इस वीडियो में। एक्चुअली ये आप लोग को मैं शुरू से दिखा दूँ, ये टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल मुंबई में है। और देखिए आप सबसे पहले ये मैं हॉस्पिटल का वेबसाइट खोला हूँ। वेबसाइट खोलने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ कैंसर इन्फॉर्मेशन है। आप जैसे यहाँ पे आप इसे क्लिक करेंगे तो कैंसर क्या होता है, common cancer, causes of cancer, cancer treatment, cancer prevention क्या है, आप किस तरह से बच सकते हैं, कॉमन कैंसर, काउजेज ऑफ, उसकी किस कारण से होता है, कैंसर को कैसे पता चलेगा कि आपको कैंसर है, इस तरह से पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से दिया हुआ है, आप यहाँ से देख सकते हैं। और मैं आपको और भी दिख, जैसे आप पेशेंट सर्विसेज जो है ये ग्रीन कलर का, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप ये पेशेंट के लिए है, आप यहाँ से देख सकते हैं ऑनलाइन पेशेंट सर्विसेज है, उसके बाद आउट पेशेंट प्रोसीड्योर और शेड्यूल ऑफ चार्जेज, क्या चार्जेज है। जैसे मैं इसे खोल रहा हूँ, ये थर्टी फर्स्ट में ये लास्ट अपडेटेड है, देख सकते हैं आप। यहाँ पे जो भी रजिस्ट्रेशन फीस, एक्चुअली ये हॉस्पिटल सेवेंटी परसेंट फ्री है, थर्टी परसेंट चार्जेज आपको लगेगा, पूरा फ्री नहीं है। और भी जैसे कि आपको कीमोथेरेपी वगैरह बाहर में अगर किसी दूसरे जगह से करेंगे तो वहाँ जितना आपको कॉस्ट पड़ता है उसका यहाँ आधा हो जाएगा। यहाँ बहुत कम कॉस्ट में आपका ट्रीटमेंट होगा, सेवेंटी परसेंट तक फ्री है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारा मतलब आपको देखते हैं रजिस्ट्रेशन फीस कितना है, ये जनरल कैटेगरी के लिए है, सी एन सी ये है private category B A D F N ये सब कैटेगरी है। जो भी आप, आपको मैं दिखाऊंगा कि कौन जो भी कैटेगरी में आप हैं, जैसे ये ट्यूमर वगैरह से रिलेटेड है, बायो केमिस्ट्री ट्यूमर, ये सब आपको चेक करना पड़ेगा, कितना क्या खर्च पड़ेगा, ये सब दिया हुआ है। मतलब मिनिमम से लेके हाई तक जो लोग पेशेंट है वहाँ पे आप आप एक्चुअली आप डाउनलोड कर आप एक बार देख सकते हैं अपने मोबाइल या लैपटॉप या किसी भी डिवाइस में। बहुत बहुत सारा इसमें बहुत फिफ्टी फिफ्टी सेवन पेजेज है। आप यहाँ से आप देख लेंगे कि क्या कॉस्ट वगैरह पड़ेगा, नहीं तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा अगर मैं एक एक चीज़ पूरा क्लियर करूँगा। बेड चार्जेज आप जो मेन मेन है, डे केयर बेड चार्जेज और भी क्या मतलब जो भी इम्पोर्टेंट है ये सब आप देख लें, यहाँ से आप देख सकते हैं। मैं बस आपको इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचा रहा हूँ कि आप, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है कि कहाँ किसे, क्योंकि मुझे बहुत सारे मैसेज आते हैं इसका कैसे होगा, कहाँ किस तरह से अपॉइंटमेंट लेंगे, जिन्हें नहीं पता है वो उसे मैं वहाँ तक पहुँचाना चाह रहा हूँ। आप ये कर लेंगे, यहाँ से देख लेंगे आप डाउनलोड कर। उसके बाद आप देख सकते हैं ऑनलाइन पेशेंट सर्विसेज क्या है। यह है जैसे कि आप न्यू रजिस्ट्रेशन है, आप, आप नए हैं, आप वहाँ पर आप दिखाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे न्यू पेशेंट रजिस्ट्रेशन है, देख सकते हैं आप। ये पूरा फॉर्म खुल चुकी है। अब यहाँ पे बहुत सारा डिटेल से भरना होगा, initial first name, last name जो भी है, रेफरल इन्फॉर्मेशन, आपको रेफ़र किस लिए किया गया है, परमानेंट एड्रेस आप अपना देंगे यहाँ पे। यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन देंगे, date of birth, age of registration, जो भी एजुकेशन, नेशनल, जो भी आपको पता है, रिलीजन वगैरह सारा यहाँ पे दे सकते हैं। Permanent address, address of correspondence दे सकते हैं, कीन एड्रेस, ट्रेवल कंसेशन, क्योंकि ये यहाँ पे कैंसर का ट्रीटमेंट सेवेंटी परसेंट फ्री है, स्पेशल कैंसर के लिए ही है टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल। आप यहाँ ये सब फिलअप कर कर आप ये कैप्चा भर कर आप यहाँ पे सेव कर देंगे, ठीक है। और इसका एड्रेस आप देख सकते हैं, टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल, यहाँ पे एड्रेस पूरा डिटेल से दिया हुआ है। इस तरह से आप ऑनलाइन अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और मैं आपको और क्या ability laboratory and imaging services यहाँ से आप अभी नहीं दिया हुआ है इसमें कुछ।
तो पेशेंट आप ऑनलाइन अपॉइंटमेंट यहाँ से ले सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और यहाँ से आप देखिए registration E M R, online expert opinion भी ले सकते हैं। जैसे आउट पेशेंट प्रोसीड्योर क्या है, जो भी बाहर से जाएंगे, शेड्यूल ऑफ चार्जेज क्या है, how to reach, ये हॉस्पिटल में किस तरह से रीच करेंगे, पेशेंट के लिए यहाँ बुक दिया हुआ है। आउट पेशेंट प्रोसीड्योर आप इसे पढ़ेंगे अच्छे से। यहाँ पे बोल रहा आप हॉस्पिटल में आएंगे, एक रिस्पॉन्सिबल, आप अकेले नहीं जाएंगे, एक अटेंडेंट को लेके जाएंगे, अपने साथ किसी को लेके जाएंगे। उसके बाद जो भी है मेडिकल डॉक्यूमेंट, आपको पास्ट मेडिकल रिकॉर्ड या जो भी है आप पिछले, पिछला कहीं भी दिखाएं पास्ट मेडिकल कंडीशन, उससे रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट है, जैसे diabetes, asthma, thyroid and operation अगर आप किए हैं, बाईपास सर्जरी एक्सेट्रा, एंजियोप्लास्टी, तो ये सब आप डॉक्यूमेंट डॉक्टर के पास लेके जाएंगे। रेफरल लेटर, आप out station patient, hypertension, high blood pressure, diabetes are controlled, आप जब वहाँ जाएंगे तो ये सब कंडीशन को आप कंट्रोल करके जाएंगे। उसके बाद planning to visit Mumbai, it may avoid delay in treatment and reduce the, हाँ अब यहाँ पे हो सकता है डिले भी हो सकता है treatment and reduce the duration of your stay in Mumbai. Please bring all medical जो भी डॉक्यूमेंट्स है, एक्सरे, पैथोलॉजी स्लाइड्स वगैरह सब आप लेके जाएंगे, जो भी डॉक्टर प्रीवियस आप दिखा चुके हैं। आप आधार कार्ड अपना लेके जाएंगे, अटेस्टेड एंड स्पाउस और पेरेंट विजिटिंग the hospital अभी अनिवार्य at the time of registration. Hospital का वर्किंग आवर है नौ पंद्रह से लेके साढ़े पाँच फ्रॉम सोमवार से लेके शुक्रवार तक, क्लोजेज दो पंद्रह में हो जाता है on Saturday. The hospital is close on all gazetted central holiday, जो भी हॉलीडे है इसमें आपको बंद मिलेगा। ये मैं प्रोसीड्योर बता चुका हूँ। और आप यहाँ पे जनरल पेशेंट, ये जो वहाँ पे मैं आपको कैटेगरी दिखाया ये जनरल पेशेंट का है, जो आप देख रहे थे ना, नो चार्जेज एन सी, उसके बाद C general category C category patient will require to pay very nominal charges, मतलब बहुत कम चार्जेज आपको देना होगा जो सी में आएंगे, जनरल के सी में। और जो एन सी था नो चार्जेज पेशेंट, जो एन सी कैटेगरी में है उनका फिनेंशियल कैपेसिटी के अनुसार आपका वहाँ पे ये होगा, मतलब, अ, मतलब ट्रीटमेंट का जो भी है उस, उस हिसाब से आपको मतलब खर्च होगा। और ऐसे बहुत कम खर्च हो गए। यहाँ सी कैटेगरी में बहुत नॉमिनल चार्जेज है और नो चार्जेज में इसमें आपका कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह, फिनेंशियल कंडीशन वगैरह देखा जाएगा, उसके आधार पर आपको फ्री ट्रीटमेंट या जो भी थोड़ा बहुत लग, फ्री ट्रीटमेंट है यहाँ, मतलब नो चार्जेज लिखा है तो आपको चार्जेज नहीं लगेगा। और प्राइवेट पेशेंट के लिए भी ये कैटेगरी है, प्राइवेट पेशेंट मतलब आपको लगेगा, ठीक है। तो यहाँ से आपको मैं आउट पेशेंट के बारे में आप इस तरह से out patient procedure, in patient procedure आप यहाँ से देख सकते हैं। शेड्यूल ऑफ चार्जेज जो भी है आपको चार्जेज आपको मैं दिखाया, यहाँ पे भी आप चार्जेज देख सकते हैं। ये खुल गया यहाँ पे। अब क्लासिफिकेशन ऑफ सर्जरीज, जो इंटरनल पेशेंट्स हैं उन लोग के लिए यहाँ पे क्या उन लोग का चार्जेज ज़्यादा है, यहाँ से आप देख सकते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ सर्जरीज, यहाँ पे सर्जरीज का क्लासिफिकेशन है। कैंसर तो बहुत डिफरेंट टाइप ऑफ कैंसर है बहुत सारे, तो आपको कौन सी है आप पहले वहाँ डायग्नोसिस होगा तभी आपको ट्रीटमेंट। तो मैं आपको बस ये दिखाना चाह रहा था कि आप इस तरह से पहले इन्फॉर्मेशन आप अपना कलेक्ट कर लें और जो भी यहाँ पे बाहर से कम खर्च है, ये स्पेशल कैंसर के लिए ये हॉस्पिटल है, मुंबई में है। आप लोग यहाँ जाकर आप लोग किसी और से अगर आस, मतलब इन्फॉर्मेशन ले ले या ऑनलाइन ही और भी सर्च कर आप देख सकते हैं। इस वेबसाइट से आप लोग अपना इन्फॉर्मेशन जुगाड़ कर आप लोग जा सकते हैं वहाँ पर। तो मैं वीडियो को और भी कुछ ज़्यादा और भी कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे मैसेज करेंगे कमेंट बॉक्स में। मैं ऑलरेडी बहुत सारे हॉस्पिटल के बारे में इन्फॉर्मेशन मैं दे चुका हूँ अपने ही चैनल में। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे। तो हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।